अरे हाय दोस्तों, आप लोग का स्वागत है एक और न्यू Candy Gamer की न्यू वीडियो में। अरे Shinchan तुम भूल गए क्या, Franklin भैया का आज ना जॉब इंटरव्यू है, उन्हें उठाओ, लेट हो गया। अरे हाँ BlackChain तुम सही कह रहे हो, उन्हें नौ बजे जाना था। ओ नो, दस बज रहे हैं। अरे कैंडी भैया, कैंडी भैया जल्दी उठिए, जल्दी उठिए, आपको इंटरव्यू में नहीं जाना क्या? आज आपका इंटरव्यू है, आपको नौ बजे ही जाना था, अभी तो यहाँ पे दस बजने वाले हैं और आप अभी तक सो रहे हैं। Shinchan अभी बहुत समय है, मेरा इंटरव्यू नौ बजे है और अभी नौ नहीं बज सकता। अरे क्या कैंडी भैया, जाके देखिए नौ बज रहा है। अरे कैंडी भैया, कैंडी भैया जल्दी जागिए, जल्दी जागिए, नौ बज के कब का पार हो गया और आप अभी तक सो ही रहे हैं। अरे जल्दी जागिए। अरे यार तुम लोग मजाक कर रहे हो क्या, नौ नहीं बज सकता, रुको मैं अभी देखता हूँ। भाई साहब अभी तो सात, एक सेकेंड, नौ पचास मतलब कि दस बजने वाले हैं और मेरा इंटरव्यू तो नौ बजे था। उन्होंने मुझे जल्दी से तैयार होना पड़ेगा। अरे भागो भागो Franklin, जल्दी भागो, तैयार हो। दोस्तों मैं फाइनली तैयार हो चुका हूँ। अब गाइस मुझे यहाँ पे जॉब इंटरव्यू जाना होगा। Shinchan और BlackChain तुम लोग मुझे पहले नहीं उठा सकते थे क्या? अरे क्या कैंडी भैया, हम लोग कब से आपको उठा ही रहे हैं, बट आप उठे तब तो, इतना मुश्किल से आप तो उठे हैं। अब जाइए जल्दी से जॉब में जाइए, अगर आपका जॉब नहीं लगाना तो हम लोग भूखे पेट मर जाएंगे। अरे हाँ दोस्तों, हमें ना पैसे की बहुत जरूरत है और ये हमारे पास आखिरी ऑप्शन है। Shinchan और BlackChain चिंता मत कर, चाहे कुछ हो जाए ये जॉब मैं लेकर आऊंगा। भाई मानता हूँ मैं लेट हो चुका हूँ, बट गाइजर मैं इतना मेहनत से बताऊंगा कि मैं काम कर सकता हूँ, उसके वजह से गाइजर मुझे यहाँ पे जॉब जरूर मिल जाएगी। चलो दोस्तों जल्दी से आता हूँ। मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, हम लोग जा रहे हैं गाइजर लॉस सैंटोस की सबसे बड़ी वाली कंपनी में, जिसमें गाइजर जॉब लगना बहुत ही मुश्किल होता है। वहां पे गाइजर अगर मेरा जॉब लग गया ना दोस्तों, सच सच में गाइजर पैसे ही पैसे आ जाएंगे। और अगर मेरा जॉब नहीं लगता है ना दोस्तों, तो हम लोग गाइजर सड़कों में आ जाएंगे, क्योंकि यार मेरे पास कोई भी पैसा नहीं है ना तो गाइजर कोई भी मेरे पास जॉब है। उल्टा गाइजर मेरे घर का किराया ना बहुत ज्यादा रहता है, और अगर मैं यार यहाँ पे जॉब नहीं मिलता है तो मैं यार अपने घर का किराया भी नहीं भर पाऊंगा, जिससे गाइजर मकान मालिक आके मुझे घर से बाहर निकाल देगा। और दूसरा ये है गाइजर कि हम लोग के पास खाने पीने के भी पैसे नहीं रहेंगे, क्योंकि आप लोग का मैं बता देना चाहता हूँ लॉस सैंटोस में ना सारी की सारी चीजों की रेट बढ़ती चली जा रही है, इसीलिए खाना पीना रहना बहुत मुश्किल हो जा रहा है। और Shinchan और BlackChain का स्कूल का फीस भी मैं नहीं दे पा रहा हूँ, उसके वजह से स्कूल वाले लोग कह दिए हैं Shinchan और BlackChain को एग्जाम में बैठने नहीं देंगे, इसीलिए यार वहां पे भी मुझे फीस जमा करना है। दोस्तों कुछ ही बोलो, बड़े होने के बाद ना पैसों की दिक्कत ना आ ही जाती है, और कितना ही कमा लो कभी पूरी नहीं होती पैसों की दिक्कत। और मेरे पास तो पैसे है ही नहीं भाई यार, आप लोगों के पास प्रे चाहिए जिससे गाइजर मुझे ये बड़ी वाली जो बिल्डिंग है ना उसमें गाइजर जॉब लग जाए। बस मैं वहीं जा रहा हूँ। चलो भाई चलो जल्दी चलो। यहाँ पे गाइजर आप देख पा रहे होंगे सड़कों में कोई भी गाड़ी नहीं है, क्योंकि गाइजर सारे के सारे लोग यार जॉब में निकल चुके हैं नौ बजे। और गाइजर मैं ही अकेला हूँ जो गाइजर भाई अभी तक ऑफिस नहीं पहुंचा। देख रहे हो दोस्तों, यही है सबसे बड़ी वाली बिल्डिंग। चलो अब जल्दी से जाता हूँ। इसका एंट्रेंस कहाँ है यार, इतनी बड़ी बिल्डिंग है ना दोस्तों, मैं आपको बता नहीं सकता। चलो लगता है इसका एंट्रेंस ऊपर से है। Let's go guys यार, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग, इतनी बड़ी बड़ी कंपनी ना दोस्तों, मैं आपको बता नहीं सकता। ये लोग यार बहुत ही ज्यादा, बहुत ही बड़ी कंपनी है। यहाँ पे अगर मेरी जॉब लग गई ना तो सोचो गाइस यार शादी भी फटाक से हो जाएगी।
फाइनली दोस्तों हम लोग आ चुके हैं। चलो यार अपना स्कूटी को यहाँ पर लगाते हैं और गाइस अंदर चलते हैं। चलो भाई चलो, प्लीज मुझे जॉब मिल जाए। ये दरवाजा जल्दी से खुल जाए भाई, मुझे जॉब चाहिए। दरवाजा ओके खुल गया। ओके फाइनली मैं अंदर आ चुका हूँ। सर मेरे यहाँ पे इंटरव्यू था कैंडी के नाम से, आप प्लीज चेक करके बताएंगे। हाँ कैंडी के नाम से ना, हाँ मैंने चेक कर लिया। आपका इंटरव्यू तो नौ बजे था और अभी टाइम देखिए, अभी तो दस बज रहे हैं। आपका इंटरव्यू एक घंटा पहले ही ओवर हो चुका है, इसीलिए आप बाहर जा सकते हैं। सर ऐसा मत बोलिए सर, मैं पता है ये इंटरव्यू के लिए बहुत प्रैक्टिस करके आया हूँ, बहुत तैयारी करके आया हूँ। प्लीज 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 ऐसा मुझे बाहर मत निकालिए। मैं मानता हूँ मैं थोड़ा सा लेट हो चुका हूँ, लेकिन प्लीज मेरा इंटरव्यू ले लीजिए, ऐसे मत मुझे बाहर भेज दीजिए, मुझे ये जॉब की सख्त जरूरत है। देखिए मिस्टर, माफ करिएगा, ये बहुत जिम्मेदारी वाला काम होता है जो हम लोग करते हैं, इसीलिए अगर आप समय पर नहीं आ सकते तो इसका ये मतलब है आपको जॉब नहीं मिल सकती है। और से भी आपका इंटरव्यू का टाइम खत्म हो चुका है, आपको जॉब नहीं मिलेगी, आप बाहर चले जाइए, तो वरना मुझे सिक्योरिटी गार्ड को बुलाना पड़ेगा। सर प्लीज प्लीज सर देखिए ना, मुझे अंदर जाने दीजिए ना, अंदर जाकर के मैं इंटरव्यू दे दूंगा। प्लीज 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 एक मौका देके देखिए सर। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, मुझे सिक्योरिटी को बुलाना पड़ेगा। सिक्योरिटी, इसे धक्के मार के बाहर निकालो। अरे जा रहा हूँ जा रहा हूँ भाई साहब, सिक्योरिटी को क्यों बुला रहे हो? दोस्तों ये क्या हुआ भाई, जो चीज नहीं सोचा था वही हुआ। मतलब ही गाइस मुझे यहाँ पे इंटरव्यू भी देने नहीं मिला, मतलब कि मुझे बाहर से ही भगा दिया गया। मानते समय ज्यादा हो चुका है भाई, यहाँ पे दस बज चुका और मेरा इंटरव्यू नौ बजे तक था। लेकिन गाइस अब मैं क्या करूंगा, Shinchan और BlackChain को क्या मुंह दिखाऊंगा अपना कि मुझे जॉब नहीं मिला, उनके कैंडी भैया को जॉब नहीं मिला, कैंडी भैया कोई काम के नहीं है, ये मैं जाके बताऊंगा क्या Shinchan और BlackChain को? नहीं दोस्तों ऐसा नहीं हो सकता। गाइस मुझे कुछ भी करके यहाँ पे जॉब चाहिए, लेकिन मैं अब क्या करूंगा दोस्तों, मेरे पास तो अब पैसे भी नहीं बचे हैं। और यार अभी यार पता है मैंने मकान मालिक को भी बोल के रखा था कि आज के दिन मुझे जॉब मिल जाएगा और मैं यार तुम्हें पैसा दे दूंगा, क्योंकि जॉब मिलने के बाद मुझे पैसे भी मिलेंगे। लेकिन गाइस यार यहाँ पे तो ना तो मुझे जॉब मिले ना तो यार पैसे मिले। अब मैं अपने मकान मालिक को क्या बोलूंगा, वो तो गाइस यार धक्के मार करके मुझे और Shinchan और BlackChain को बाहर निकाल देगा। ओ नो दोस्तों मुझे बहुत ही बहुत ही डर लग रहा है आगे क्या होने वाला है, और अंदर से रोना भी आ रहा है। भाई सिर्फ एक घंटा, एक घंटे अगर मैं पहले आ जाता ना तो मुझे यह जॉब मिल जाती। वक्त का कीमत समझो दोस्तों, वक्त का। अगर वक्त का कीमत नहीं समझोगे तो ऐसा ही हाल होगा जैसा मेरा हाल हुआ है। दोस्तों फाइनली यार हम लोग आ चुके हैं, बट यहाँ पे Shinchan और BlackChain खड़े हैं। अरे Shinchan और BlackChain, अरे आगे कैंडी भैया, आगे कैंडी भैया कांग्रेचुलेशंस। अरे हाँ कैंडी भैया आपकी जॉब लग गई ना, मुझे पक्का यकीन था। ये देखिए हम लोग ने केक मंगाया है और पीछे देखिए हम लोग पार्टी करेंगे, आपकी जॉब लग गई, अब तो पार्टी करेंगे, नाचेंगे, गाएंगे, पिएंगे, मस्ती करेंगे। Shinchan और BlackChain मुझे माफ करना, बट तुम्हारे भाई कैंडी भैया की जॉब नहीं लगी है। भाई पता नहीं क्या हो गया, मैं यहाँ पे लेट गया ना, उस कैसे मुझे यहाँ पे इंटरव्यू देने का मौका ही नहीं मिला, क्योंकि मैं लेट पहुंचा था, इसीलिए वो लोगों ने धक्के मार करके मुझे बाहर से ही बाहर कर दिया।
अरे क्या कैंडी भैया सच में आपको जॉब नहीं मिली? हाँ BlackChain नहीं मिली। अरे तो हमारा क्या होगा कैंडी भैया, ये घर का क्या होगा, हम सब लोगों का क्या होगा, हम लोग क्या खाएंगे पिएंगे और कहाँ रहेंगे, सोचिए तो। हाँ यार मैं भी वही सोच रहा हूँ, अब हम लोग क्या करेंगे। ये जॉब ही हमारा आखिरी सहारा था जो यार जॉब भी नहीं रहा। अब समझ नहीं आ रहा दोस्तों, अब हम लोग करेंगे क्या, हम लोग के पास अब कुछ भी नहीं है। हाँ चलो आज तो Franklin से किराया भी लेना है। अरे Franklin वाह, यहाँ पे तो पार्टी चल रही है, लगता है तुम्हें नौकरी मिल गई, पैसे भी आ गए, देखो पार्टी शार्टी चल रही है। चलो एक काम करो, मुझे जल्दी जल्दी घर का किराया दे दो, तीन महीना से तुमने नहीं दिया है, तीनों महीना का किराया अभी चाहिए मुझे अभी। तुम्हें याद है ना मैंने क्या बोला था? अरे हाँ गाइस ये है हमारे मकान मालिक। मकान मालिक मैं आपका पैसा लौटा दूंगा। क्या क्या लौटा दोगे? तुम्हें जॉब मिल तो गई है ना। अरे मकान मालिक कैंडी भैया को जॉब नहीं मिली। अरे हाँ कैंडी भैया ना इंटरव्यू में लेट पहुंचे, उसके वजह से जॉब नहीं मिली। Shinchan और BlackChain ये सब बात सबको बताने की जरूरत नहीं है। अरे आप चिंता मत करिए मकान मालिक, मैं आपको पैसा लौटा दूंगा, आप फिक्र मत करिए। हाँ कैसे फिक्र ना करूं, इतना टाइम से इंतजार कर रहा हूँ, पैसे मिल नहीं रहे हैं और तुम घर में बैठे बैठे क्या करते हो, तुम्हें जॉब भी नहीं जाया जाता। बहुत हो गया, चलो अपना सारा का सारा सामान निकालो और निकलो यहाँ से अभी के अभी, यहाँ पर आने की कोई जरूरत नहीं है। और हाँ ये स्कूटर भी मैं रख लेता हूँ, तुमने किराया जब दोगे तब ये स्कूटर ले जाना, लेकिन अब से तुम ये घर में नहीं रह सकते। एक सेकेंड, आप ऐसा नहीं कर सकते, आप आप मुझे घर से नहीं निकाल सकते। ओए मैं तुम्हारे घर का मकान मालिक हूँ, मैं चाहे तो कुछ भी कर सकता हूँ। ये सब हटाओ, निकलो यहाँ से, सारा का सारा सामान निकालो अपना, निकलो जाओ यहाँ से। बढ़िया यहाँ पे रहने के लिए बिना किराया दे के, निकलो यहाँ से। ओए निकल जा यहाँ से, सारा का सारा सामान अब मेरा हुआ तुम्हारा, तुम्हें कोई सामान नहीं मिलेगा। अगर तुम्हें ये सारा सामान चाहिए तो पहले किराया देना पड़ेगा। अरे आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, आप तो मेरा कपड़ा भी ले लिए। कपड़ा? अब ये जूता भी दो, सिर्फ तुम्हारे इज्जत के लिए मैं चड्डी नहीं ले रहा तो अभी ले लेता। चल लाओ जूता। गाइस इन्होंने तो मेरा जूता भी ले लिया। हाँ अब निकल जाओ यहाँ से, अब यहाँ पे दिखना मत। अब ये घर में मैं किसी और को लगाऊंगा, हाँ और पैसे लूंगा डबल। अरे कैंडी भैया, कैंडी भैया अब हम लोग खाएंगे क्या, रहेंगे कहाँ, बताइए तो। Shinchan और BlackChain मुझे भी यही समझ नहीं आ रहा कि हम लोग हम लोग खाएंगे क्या और रहेंगे कहाँ पे। एक काम करते चलो आ जाओ गरीबों की बस्ती चलते हैं, जहाँ पे यार पैसा नहीं लगता रहने पे, वहाँ पे शायद हमें जगह मिल जाए जहाँ पे हम लोग रह पाए। क्योंकि गाइस यार ये घर से हमें धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया है, क्योंकि हम लोग ने यार यहाँ पे किराया नहीं भरा। अब क्या ही कर सकते दोस्तों, हमें यार यहाँ पे किराया भरना ही था लेकिन हम लोग भरे नहीं। अब हमें जाकर के गरीबों वाली बस्ती में रहना पड़ेगा। तो चलो चलते हैं गरीबों वाली बस्ती में, अब क्या ही कर सकते हैं। दोस्तों अब हमें यहाँ पे पता है स्लम एरिया, मतलब कि गाइस यार जो गरीबों वाला एरिया होता है वहां पे जाके रहना पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों को तो पता ही है हमें गाइस यार घर से धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया है। ना तो हमारे पास घर है, ना तो गाइस यार खाने पीने की जगह है। और गाइस यार ये देखो यहाँ पे तो पहले से ही कोई झोपड़पट्टी बना के रखा है। ओके यहाँ पे यार पता नहीं कचड़े में कुछ सामान है, देखते हैं। ओह नो गाइस यार मुझे तो उल्टी आ रही है। Shinchan और BlackChain जल्दी से आ जाओ इधर। अरे कैंडी भैया ये कौन सा जगह है, कितना गंदा है, यहाँ पे रहेंगे?
हाँ Shinchan और BlackChain, हमें यहीं पे रहना पड़ेगा। देख रहे हो यहाँ पे कैसे कैसे लोग रहते हैं, एकदम गरीबों गरीब यहाँ पे लोग रहते हैं। हम लोग भी यहीं पे रहेंगे। हो कि हमारे पास तो कपड़े भी नहीं है, कम से कम ये लोग के पास कपड़े तो हैं। और गाइजर देखो ये लोग जिंदगी कैसे गुजारा करते हैं। ये लोग गाइजर खाना पानी पीते हैं और गाइजर पानी का भी इस्तेमाल करते हैं नाली वाला। ओ नो, ये कितना गंदा पानी है और इसे ही हम लोग को इस्तेमाल करना पड़ेगा। अरे नहीं कैंडी भैया, ऐसा नहीं हो सकता, हम लोग कोई और काम करेंगे, ये नहीं, यहाँ पे नहीं रह सकते। मानते यार कि ये बहुत ही गंदा जगह है, बट क्या कर सकते हैं। देख रहे हो दोस्तों यहाँ पे गाइजर यही लोग पानी जहाँ पे हम लोग यार टॉयलेट, पेशाब और लैटरिन करते हैं, वही पानी ये लोग यूज करते हैं हर चीज काम करने के लिए। देखो और गाइजर यहाँ पे कुछ लोग तो भूखे पेट भी सो रहे हैं। ओके ये लोग के पास कुछ खाना पीना भी नहीं है। ओके ये लोग गाइजर बहुत ही गरीब हैं। अब गाइजर हम लोग भी ये लोग में से एक है, हम लोग भी यहीं पर रहेंगे। हम लोग का ये कार्डबोर्ड, हम लोग ये कार्डबोर्ड से यार घर बनाएंगे और इसके अंदर सोएंगे। अरे नहीं कैंडी भैया, ये तो बहुत ही गरीबी आ गई है। एक काम करते हैं ना, अपने सारे दोस्तों के पास जाते हैं, वो लोग हमारी मदद जरूर करेंगे। और कौन से दोस्त यार, हमारे तो दोस्त भी ज्यादा नहीं है। अरे हैं, अरे जो ग्रैनी, वो तो हमारी दोस्त है ना। मानते हैं ग्रैनी दोस्त है, बट तो वो बहुत ही बुरी है, वो हमारी मदद थोड़ी ना करेगी। अरे जाके पूछते हैं दिक्कत क्या है, क्या पता हमारी मदद कर दे, हमें खाने पीने और रहने का जगह दे दे। हाँ यार ग्रैनी का वैसे घर भी बहुत ही बड़ा है, बंगलो वाला घर है, क्या पता वहाँ पे हमें यार रहने के लिए मिल जाए। तो चलो गाइस ग्रैनी के पास चलते हैं, let's go. <laughs> घर में इतना गंदगी हो चुकी है, मुझे सफाई करने का तो समय नहीं मिलता। देखो हर जगह गंदगी ही गंदगी है। चलो गाइस यार अब भाई अंदर चलते हैं। ओके ये है ग्रैनी का बड़ा सा बंगला, काश यार यहाँ पे हमें रहने के लिए मिल जाए और गाइजर खाने या फिर पीने के लिए कुछ सामान मिल जाए। अरे ग्रैनी आप अंदर हैं क्या? मुझे आपकी मदद चाहिए। ग्रैनी, ग्रैनी आप अंदर हैं? <laughs> अब कौन आ गया, कौन है बाहर? चलो जल्दी जाके देखती हूँ। अरे तुम, तुम तो कैंडी हो, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? ग्रैनी मुझे आपकी मदद चाहिए, हम लोग यहाँ पे बहुत गरीब हो चुके हैं, रहने के लिए घर और खाना पानी भी नहीं है, हमें खाने के लिए कुछ भी नहीं है हमारे पास। प्लीज आप हमारी मदद करिए, हम कुछ भी करने के लिए तैयार है, बस हमें रहने के लिए जगह दे दीजिए और खाने के लिए कुछ खाना दे दीजिए। <laughs> अच्छा शिकार खुद चल के आया है, चलो ठीक है, मुझे यहाँ पे नौकर की जरूरत है, क्या तुम लोग तीनों मेरे नौकर बनोगे? नौकर? आ, दोस्तों कोई ऑप्शन भी नहीं है हमारे पास। ठीक है बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। <laughs> आ जाओ अंदर, चलो आ जाओ, मेरे लिए खाना बनाओ और तुम लोग दोनों बच्चे जाओ जाके बाथरूम साफ करो, समझ गए ना? कैंडी भैया ये हमसे बाथरूम साफ करा रही है, हम लोग बाथरूम नहीं साफ करेंगे। <laughs> क्या नहीं करोगे तो निकल जाओ मेरे घर से। अरे करेंगे करेंगे ग्रैनी, करेंगे करेंगे, आप भाई निकालिए मत हमें। अरे Shinchan कर ले बाबा, इतनी मुश्किल से हमें कुछ काम मिला है, अगर ये भी नहीं मिलेगा तो हमें भूखे पेट सोना पड़ जाएगा, इसलिए जो बोल रही है वो करो। मैं भी तो इनके लिए खाना बना रहा हूँ ना। <laughs> चलो खाना बनाओ चुपचाप।
ओके तो यार चलो मैं जल्दी से गाइस इनका खाना बना देता हूँ। ओके और यार Shinchan और यहाँ पे BlackChain जल्दी जल्दी जाके बाथरूम साफ कर दो। और लगता है यार यहाँ पे ग्रैनी ना हमसे पूरा घर साफ कराने वाली है, इसका घर तो पूरा ही खराब है, मतलब कि गंदा पड़ा है। <laughs> अच्छे से खाना बनाना Franklin, समझे? और हाँ यहाँ पे सफाई हो रही है ना, हाँ बाथरूम को पूरे तरीके से चमका दो। <laughs> ग्रैनी ये देखिए मैंने आपके लिए बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी खाना बनाया है, वो भी बहुत सारा। इसमें से हमें भी कुछ खाने के लिए दीजिएगा। <laughs> अच्छा दूंगी दूंगी सपने में। चलो जल्दी जल्दी सारा सारा खा लेती हूँ। अरे वाह पेट भर गया, मैंने तो सारा खा लिया। <laughs> ओ नो, तुम्हारे लिए तो कुछ बचा ही नहीं। एक काम करो, मेरी बासी तवासी पिज्जा ये खा लो, पुराना वाला। एक सेकेंड, आपने मुझसे इतना काम कराया और हमें खाने भी नहीं दे रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है ग्रैनी। अरे हाँ कैंडी भैया, हम लोग ने यहाँ पे टॉयलेट भी साफ किया, हमें खाना तो मिलना चाहिए। <laughs> तुम लोग को रहने दे रही हूँ, इतना काफी नहीं है क्या? अगर इतना ही परेशानी तो निकल जाओ मेरे घर से, नहीं दूंगी ना खाना ना रहने दूंगी, निकलो यहाँ से। अपना काम मैंने करा लिया। <laughs> नहीं तुम्हें मुझे खाना देना पड़ेगा ग्रैनी, खाना दो खाना दो। लगता है तुम्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा Franklin, रुको अभी सबक सिखाती हूँ। अरे ये क्या भाई ग्रैनी आप मार क्यों रहे हैं? अरे कैंडी भैया ये तो मार रही है। अरे हाँ ये तो हमें मार रही है, अरे भागो जल्दी भागो, ये तो हमें मार रही है। ओ नो दोस्तों ये क्या, ग्रैनी ने तो हमारी मार मार करके हमारी चटनी निकाल दी। ये तो बहुत ही बहुत ही कस के मारी हम लोग को। हम लोग से यार सारा का सारा काम भी करा ली, लेकिन यार हमें ना तो पैसे दी ना तो गाजर खाने के लिए खाना दी। ये लोग कितने बुरे हैं, मतलब कि अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। ये तो बहुत बुरा है दोस्तों, ये आज का जमाना क्या हो गया है। हम यार यहाँ पे कोई मदद करेगा भी कि नहीं, कि हमसे सिर्फ यार काम ही निकालता रह जाएगा। दोस्तों हम लोग अपनी पुरानी वाली जिंदगी कब जिएंगे? हम लोग गाजर बहुत गरीब हो चुके हैं, क्या करूँ क्या करूँ समझ नहीं आ रहा। अरे कैंडी भैया पेड़ के पास देखिए क्या है। एक सेकेंड, पेड़ के पास दोस्तों ये क्या है? ये तो गाजर मुझे जहां तक लग रहा है पैसों से भरा हुआ बैग है, और ये गाजर सुनसान वाले इलाके में क्या कर रहा है? ओ नो, लगता है गाजर ये किसी आदमी का गिर चुका है जो यार बहुत ही ज्यादा ही पैसा भरा हुआ है ये बैग में। क्या करे Shinchan और BlackChain? अरे काम करते कैंडी भैया, ये पैसे वाला बैग उठा लेते हैं, यहाँ पर रहेगा तो कोई लेके चला जाएगा। अरे हाँ तुम सही कह रहा है, चलो दोस्तों ये वाला पैसा वाला बैग तो जल्दी से उठा लेते हैं। देख रहे हो दोस्तों इसमें यार पैसा पूरा भरा हुआ है। गाइस हम लोग ने यहाँ पे पैसा से भरा हुआ बैग उठा लिया है। Shinchan और BlackChain अब बताओ क्या करें? अरे क्या करें क्या, चलिए होटल खाना पानी खाते हैं, पेट पूजा करते हैं, फिर होटल में मस्ती करते हैं यही पैसों का। एक सेकंड, लेकिन Shinchan और BlackChain अगर ये पैसा किसी बहुत ही जरूरत काम का होगा और हम लोग अगर खर्च कर देंगे तो कितना बुरा होगा। नहीं भाई नहीं, मुझे ये पैसा लेने में ना अंदर में बहुत ही बुरा लग रहा है। अगर ये पैसा मैं इस्तेमाल कर लूंगा तो सोचो यार मुझे अंदर से अच्छा फीलिंग नहीं आ रहा है, मैं नहीं इस्तेमाल कर सकता। चलो एक काम करता हूँ, ये पैसों का ना पुलिस स्टेशन में दे दूंगा। अरे कैंडी भैया क्या सच में पुलिस वाले लोग पैसा लौटाएंगे सही आदमी को कि नहीं?
क्या कर सकते हैं, लेकिन मुझे जहां तक लगता है भाई पुलिस को ही देना सही रहेगा। अपने से रखने से ज्यादा अच्छा पुलिस को देना है। हम लोग अपने पास पैसा रखेंगे तो बहुत यार दिक्कत होगी। किसी का भी पैसा दोस्तों अगर आपको मिल जाता है सड़क में गिरा हुआ तो यार अपने पास नहीं रखना चाहिए, वो गाइस यार गरीबों में दे देना चाहिए या फिर पुलिस में दे देना चाहिए। और मैं वही करने वाला हूँ, ये पैसा हम लोग पुलिस में देंगे, खुद नहीं रखेंगे। अगर ये पैसा चाहे तो हम लोग यार ये पैसे से अमीर वापस हो सकते हैं, अपने घर का किराया दे सकते हैं, गाड़ी बंगला सब खरीद सकते हैं, अच्छा अच्छा कपड़ा भी खरीद सकते हैं। बट नहीं, ये इतना सारा पैसा है, लेकिन मैं पुलिस में ही दूंगा ये पैसा। अच्छा ठीक है कैंडी भैया, मान गए आप सच के देवता हैं, चलिए पुलिस स्टेशन दे ही देते हैं। हाँ चलो चलो जल्दी चलो पुलिस स्टेशन, ये पैसा पुलिस स्टेशन में दे देते हैं और पुलिस वाले लोग ये पैसा के असली मालिक को ये पैसा लौटा देंगे। चलो तो यार Shinchan और BlackChain हम लोग आ चुके हैं पुलिस स्टेशन। एक सेकेंड भाई साहब, यहाँ पे पुलिस स्टेशन में कुछ बातचीत हो रही है। भाई ये क्या चल रहा है यहाँ पे, ये बूढ़े चचा क्या बात कर रहे हैं, चलो सुनते हैं। Police sir, police sir please मेरा वो बैग ढूंढ दीजिए पुलिस सर। उसमें पूरा नोट से भरा हुआ बैग था, उसमें कम से कम तो एक करोड़ से भी ज्यादा पैसे थे। प्लीज वो बैग को ढूंढ दीजिए सर प्लीज। हाँ ढूंढ दूंगा, लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ, तभी मैं ढूंढूंगा जब वो बैग का तुम मुझे अस्सी परसेंट हिस्सा मतलब अस्सी लाख रुपए दोगे तब। अस्सी लाख? अरे फिर मेरे पास बचेगा ही कौन सा पैसा? आप लोग रिश्वत ले रहे हो कि क्या ले रहे हो? आप पूरा ही पैसा ले ले रहे हो। जबान लड़ाता है बुड्ढे, निकल जाए यहाँ से, तेरा बैग भी नहीं ढूंढेंगे। अगर जब पैसा तू हम लोग को ला के देगा तभी बैग ढूंढेंगे, तो वरना नहीं ढूंढेंगे, निकल यहाँ से। लॉस सैंटोस की पुलिस पूरे तरीके से करप्ट हो चुकी है, यहाँ पे मेरा कोई मदद नहीं करेगा। कौन है जो मुझे मदद करेगा? कौन है वो जो मेरा बैग मुझे ला के देगा? अरे Shinchan और BlackChain तुमने सुना, यहाँ पे पुलिस वाले लोग को अगर हम लोग देंगे ना पैसे तो वो लोग गाइस यार खा लेंगे, हड़प लेंगे, क्योंकि यार ये लोग तो चोर हैं। भाई वो बूढ़े दादाजी से भी ऐसी बात कर रहे थे कि भाई पैसा आधा देना पड़ेगा, ये देना पड़ेगा। लगता है Shinchan और BlackChain बूढ़े दादाजी का भी पैसा गुम हो चुका है। अरे कैंडी भैया, अरे ये वही बूढ़े दादाजी का ही पैसा है। क्या सच में ये वही पैसा है? लगता है हम लोग को वो बूढ़े दादाजी मिल चुके हैं। बूढ़े दादाजी रुकिए, आप कहाँ जा रहे हैं? अब मैं अपना बुढ़ापा में किससे मदद मांगूंगा? मेरा तो कोई बेटा, कोई रिश्तेदार भी नहीं रहता, मैं अकेला रहता हूँ। अब पता नहीं मैं क्या करूँगा, मेरे पास तो अब कोई भी पैसे नहीं है, क्या करूँगा मैं अकेले? अरे Shinchan वो बूढ़े दादाजी जा रहे हैं, जल्दी जल्दी चलो, जल्दी जल्दी चलो। अरे यार यहाँ पे बूढ़े दादाजी रुक जाइए, आपके लिए एक सामान है। अरे रुक जाइए, आप जा कहाँ रहे? बूढ़े दादाजी रुकिए। तुम तुम कौन हो बेटे? अरे आप मुझे नहीं जानते, बट मैं यहाँ पे सब चीज जानता हूँ। अरे हाँ कैंडी भैया सब जानते हैं, ये है कैंडी भैया। और पता है बूढ़े दादाजी, आपका पैसा ना इन्हीं के पास है। हाँ मुझे ये ना पैसा जंगलों की तरफ मिला था, पेड़ के नीचे रखा हुआ, इसीलिए मैंने उठा लिया। और हाँ मैं इधर आ गया पुलिस को देने के लिए, बट मैंने जब पुलिस की बातें सुनी ना तब मुझे यकीन हो गया कि पुलिस को नहीं देना चाहिए, और तभी मुझे आप दिख गए, इसीलिए ये लीजिए आपका पैसों से भरा हुआ बैग, ये लीजिए। बेटा तुम इतना ज्यादा पैसों से भरा हुआ बैग तुम लौटाने के लिए आए हो? अरे मैं क्या करूं, मुझे ये सब चीज़ अच्छा नहीं लगती। अगर मैं ये पैसा लेके खर्च कर देता तो मुझे बहुत ही खराब फीलिंग आती, और मेरी मम्मी पापा ने ऐसा मुझे करना नहीं सिखाया है। मुझे यही सिखाया कि अगर रास्ते में कोई भी पैसा या फिर सामान मिलता है, जा करके पुलिस स्टेशन या फिर ज़रूरतमंद वाले लोग को दे दो। इसीलिए आप ही मिल गए तो मैंने डायरेक्ट आपको दे दिया। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरा बहुत अच्छा काम किया है। तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूँ, लेकिन तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ मुझे नहीं पता आप कौन है, लेकिन यार Shinchan और BlackChain चलो अब वापस से चलते हैं। अरे हाँ कैंडी भैया चलिए जॉब ढूंढने चलते हैं, अगर जॉब या फिर काम नहीं मिला तो हम लोग आज भूखे सोएंगे। हाँ यार भूखे सोएंगे, चलो चलते हैं, ऐसे भी पेट में गुड़गुड़ गुड़गुड़ कर रहा है। रुक जाओ, तुम लोग कहाँ जा रहे हो मेरी मदद करने के बाद? एक सेकेंड, हम लोग जा रहे हैं, आपको नहीं पता हमारे साथ क्या हुआ है। पता है सुबह से हमारे साथ बहुत ही मुसीबत आ चुकी है, हमें जॉब नहीं मिला। उसके बाद मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ना कि आज सुबह से मेरे साथ बहुत ही बुरा बुरा चीज़ हो रहा है। मैं जो बड़ी वाली कंपनी, जो लॉस एंजल्स की सबसे बड़ी वाली कंपनी है ना, मैं वहाँ पे गया था जॉब इंटरव्यू के लिए, बट थोड़ा लेट होने की वजह से मुझे वहाँ पे जॉब इंटरव्यू देने भी नहीं मिला और धक्के मार के बाहर भी निकाल दिया गया। उसके बाद पता है मैं यहाँ पे गया काम ढूंढने के लिए, वो भी नहीं मिला। फिर मकान मालिक आकर के मुझे अपने घर से बाहर धक्के मार के निकाल दिया। अब बताइए, ना तो मेरे पास रहने के लिए घर है, ना तो खाने के लिए खाना। बस इतनी सी प्रॉब्लम। ये आपको इतनी सी लग रही है, हमारे लिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। अरे हाँ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे लिए। अगर तुमको जॉब चाहिए तो मैं दिला सकता हूँ। क्या आप सच बोल रहे हैं? आप जॉब दिला सकते हैं, बट कैसे? जो तुम बड़ी कंपनी में सुबह सुबह इंटरव्यू देने के लिए गए थे ना, मैं वो बड़ी कंपनी का मालिक हूँ, और अगर तुम चाहो तो मैं उसमें तुम्हें मैनेजर का पोस्ट दिला दूंगा, जिसमें तुम्हें अच्छी खासी पैसे मिलेगी। उसके बाद अलग से बंगला भी मिलेगा, गाड़ी भी मिलेगी, ड्राइवर मिलेगा, सब चीज। क्या सच बोल रहे हैं आप? अरे कैंडी भैया ये तो हमारे भाग खुल गए। अरे हाँ ये तो सच बोल रहे हैं। अगर आप प्लीज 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 मुझे जॉब दिला दीजिए, मुझे बहुत जरूरत है जॉब की। ठीक है मैं तुम्हें जॉब दिला देता हूँ, आज से तुम मेरी कंपनी के मैनेजर। दोस्तों ये देखो मैं गाइजर बन चुका हूँ ये कंपनी का मैनेजर। मतलब गाइजर पैसे ही पैसे मेरे पास, मुझे ये ऑफिस मिला हुआ है। और गाइजर ये ना सबसे बड़ी वाली बिल्डिंग है लॉस सैंटोस की, उसका यार मुझे यार विंडो साइड मिला हुआ है। देख रहे हो मैं यहाँ पे मस्ती से काम करता हूँ सूट पैंट पहन करके, और सब लोग मतलब कि यहाँ पे सारे के सारे एम्प्लॉय ना मेरे अंडर काम करते हैं। अरे वाह कैंडी भैया आप तो सच में मालिक बन गए। अरे हाँ ना यार मैं यहाँ पे मालिक बन चुका हूँ, सारे के सारे एम्प्लॉय मेरे अंडर काम करते हैं। गाइस मेरी पूरी जिंदगी बदल चुकी है, मतलब कि अब मैं ये कंपनी का मैनेजर बन चुका हूँ। तो मुझे गाइस यार एक बहुत ही बड़ा सा बंगलो भी मिला है, आप लोगों को दिखाता हूँ, रुको। चलो Shinchan और BlackChain बंगलो चलते हैं। अरे हाँ चलिए चलिए अपने घर चलते हैं। हाँ चलो। दोस्तों ये देखो ये है हमारा ब्रांड न्यू, मतलब कि नया नया बंगला। गाइस ये इतना बड़ा है मैं आपको बता नहीं सकता ये कितना बड़ा है।
गाइस आ जाओ यार, मैं आपको अपना घर दिखाता हूँ। मेरा घर ना बहुत ही बहुत ही बड़ा है, मतलब कि अब मैं बहुत ही अमीर आदमी बन चुका हूँ। ये देखो मेरे पास यहाँ पे स्पोर्ट्स कार भी है जो गाइजर मैं चलाता हूँ और अपने ऑफिस जाता हूँ। मस्टैंग और गाइजर बुकाटी मेरे पास सबसे एक्सपेंसिव कार है, इसको मैं चला करके मस्ती करता हूँ। और ये घर इतना बड़ा है ना, मैं आपको बता नहीं सकता कितना बड़ा है। और ये घर मुझे और ये घर मुझे कंपनी वालों ने दी है। और सोचो गाइस यार, ये घर मेरे पुराने वाले घर से कितना ही अच्छा है। देख रहे हो दोस्तों, इसके अंदर बहुत ही रूम है, बहुत ही अच्छे अच्छे रूम है। गाइस इतना बड़ा घर है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता। यहाँ पे हम लोग पार्टी उटी सब कर सकते हैं। एंड गाइजर चलो आ जाओ स्विमिंग पूल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे गाइजर इतना बड़ा स्विमिंग पूल है और गाइजर ये दो तल्ला है, मतलब कि ऊपर भी है। आप लोगों मैं बता नहीं सकता, ये अब तक का लॉस सैंटोस का सबसे सबसे एक्सपेंसिव और मस्त घर है। आप घर में ही गोल्फ भी खेल सकते हो। अब तो गाइजर हम लोग यहाँ पे अमीर बन चुके हैं। तो गाइजर आप लोग वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना और नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोग गाइजर ये हमारी अमीरी कैसे लगी। और यार अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके से इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो देखना और एंजॉय करना तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।